हे गाइस, कैसे हैं आप लोग? I hope आप सभी अच्छे ही होंगे। तो आज हम आप लोग के लाए हैं static gk का सेट नंबर नौ। इससे पहले हम सेट नंबर एक से लेकर आठ तक अपने चैनल पे अपलोड कर दिए। अगर आप लोग नहीं देखे तो जाके देख लीजिए, चूंकि बता रहे फ्रेंड्स जो हम static gk का सीरीज करा रहे हैं इसमें फ्रेंड्स जितने भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम होने वाले हैं सबके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होंगे सारे क्वेश्चन। तो फ्रेंड्स आप लोग के लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाले सेशन। तो फ्रेंड्स चलिए शुरू करते हैं बिना टाइम गवाए। तो फ्रेंड्स हमारे एक सब्जेक्ट से एक दो क्वेश्चन लेके आए हैं, चूंकि आप लोग को विथ एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ बता दें, ये मेरा उद्देश्य रहेगा। तो फ्रेंड्स चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है कि पर्वत केटू, जो केटू आप लोग नाम सुना ही होगा, केटू के नाम से भी जाना जाता है। तो कौन फ्रेंड्स केटू के नाम से भी जाना जाता है? यानी केटू का दूसरा नाम बोलना है तो कौन केटू के नाम से भी जाना जाता है? ऑप्शन में आपको दिया है एवरेस्ट, नंगा पर्वत, गॉडविन ऑस्टिन, उसके बाद नंदा देवी। तो ये चार ऑप्शन रहा, आपको बताना है कि केटू का दूसरा नाम क्या है। तो फ्रेंड्स इसका आंसर बता दे, ऑप्शन सी हो जाएगा गॉडविन ऑस्टिन। तो केटू को गॉडविन ऑस्टिन के भी नाम से जाना जाता है, किसे? केटू को। तो फ्रेंड्स हम इससे रिलेटेड कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट बता रहे हैं, आप लोग उसे ध्यान में रखिएगा और याद भी कर लीजिएगा। तो हम पॉइंट बाय पॉइंट बता रहे हैं। देखिए फ्रेंड्स पहला क्वेश्चन बनेगा कि विश्व की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो आप लोग पता है माउंट एवरेस्ट। माउंट एवरेस्ट विश्व की सबसे ऊंची चोटी है और इसका ऊंचाई कितना है? आठ हज़ार अड़तालीस पहले था, लेकिन फिर हाल फिलहाल भी बढ़ा है तो आठ हज़ार आठ सौ अड़तालीस दशमलव छियासी मीटर आप लोग याद रखिएगा। तो विश्व की सबसे ऊंची चोटी माउंट एवरेस्ट कहाँ पे स्थित है? नेपाल में है और इसकी ऊंचाई है आठ हज़ार आठ सौ अड़तालीस दशमलव छियासी मीटर। इतना तो हो गया विश्व की सबसे ऊंची चोटी, वो पहली हो गया। अब पूछेगा विश्व की दूसरी सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? पहली तो हो गया माउंट एवरेस्ट, अब बचा दूसरी। तो दूसरी सबसे ऊंची चोटी होगा ई के टू, यानी जिसको हम लोग गॉडविन ऑस्टिन के नाम से जाना जाता है और ये काराकोरम श्रेणी में स्थित है के टू, और इसका ऊंचाई कितना है? आठ हज़ार छः सौ ग्यारह मीटर। आठ हज़ार छः सौ ग्यारह मीटर के टू का ऊंचाई है और ये काराकोरम श्रेणी में स्थित है। इतना सारे क्वेश्चन को आप याद रखिएगा। पहला सबसे ऊंची चोटी एवरेस्ट, दूसरी सबसे ऊंची चोटी के टू आठ हज़ार छः सौ ग्यारह मीटर इसका ऊंचाई है। और वही पूछेगा क्वेश्चन कि विश्व की तीसरी सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? पहली दूसरी तो बता दिए कहाँ पे है, कितना ऊंचाई है, इतना सारा क्वेश्चन तो बता दिए। अब पूछेगा कि विश्व की तीसरी सबसे ऊंची चोटी कौन सी है, तो हो जाएगा कंचनजंगा। कौन? तो कंचनजंगा विश्व की तीसरी सबसे बड़ी ऊंची चोटी है और यह सिक्किम में स्थित है, सिक्किम नेपाल के बॉर्डर पर स्थित है, यानी सिक्किम में स्थित है और इसकी ऊंचाई है आठ हज़ार पाँच सौ छियासी मीटर। आठ हज़ार पाँच सौ छियासी मीटर कंचनजंगा की ऊंचाई है। ये विश्व की तीसरी सबसे बड़ी ऊंची चोटी है। तो इतने सारे क्वेश्चन को आप याद रखिएगा। एक बार हम फिर से रिकॉल करा दे रहे हैं, स्पीड से आप लोग ध्यान से सुनिएगा। सबसे बड़ी ऊंची चोटी एवरेस्ट चोटी आठ हज़ार आठ सौ अड़तालीस दशमलव आठ छः मीटर नेपाल में स्थित है। दूसरी सबसे बड़ी ऊंची चोटी के टू, जिसको गॉडविन ऑस्टिन के नाम से भी जाना जाता है, काराकोरम श्रेणी में स्थित है। इसकी ऊंचाई आठ हज़ार छः सौ ग्यारह मीटर है। तीसरी सबसे ऊंची चोटी कंचनजंगा सिक्किम और नेपाल के बॉर्डर में स्थित है और इसकी ऊंचाई है आठ हज़ार पाँच सौ छियासी मीटर। ये तीसरी बड़ी सबसे ऊंची चोटी है। तो इतने सारे क्वेश्चन को आप इससे रिलेटेड याद रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था ये। तो चलते हैं अब अगले क्वेश्चन की ओर।
क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन भारत छोड़ो आंदोलन में शामिल नहीं था? तो बताना आपको कि कौन सा जो व्यक्ति है जो भारत छोड़ो आंदोलन में शामिल नहीं था, यानी क्विट इंडिया मूवमेंट जो था भारत छोड़ो आंदोलन, उसमें शामिल नहीं हुआ था। ऑप्शन में आपको दिया महात्मा गांधी, जवाहरलाल नेहरू, सरदार पटेल, उसके बाद बी आर अंबेडकर यानी भीमराव अंबेडकर। तो ये चार ऑप्शन रहा आपको बताना कि कौन से व्यक्ति भारत छोड़ो आंदोलन में शामिल नहीं थे। तो इसका आंसर बता दे ऑप्शन डी हो जाएगा भीमराव अंबेडकर। तो ये इसका विरोध किया था, भारत छोड़ो आंदोलन का विरोध किया था कौन? भीमराव अंबेडकर। इसके अलावा कौन समर्थन नहीं किया था, मतलब भाग नहीं लिया था? तो मुस्लिम लीग हो गया, उदारवादी जितने भी थे वो लोग भारत छोड़ो आंदोलन का मतलब समर्थन नहीं किया, शामिल उसमें नहीं हुआ था। कौन कौन? मुस्लिम लीग हो गया, उसका भीमराव अंबेडकर हो गया, और उदारवादी जो नेता थे वो लोग इसमें शामिल नहीं हुआ था। किसमें? भारत छोड़ो आंदोलन में। और ये कब शुरू हुआ था? तो 8 अगस्त 1942 को भारत छोड़ो आंदोलन शुरू हुआ था। इसी में महात्मा गांधी जी के द्वारा नारा दिया गया था, करो या मरो, do and die. आप इसे भी याद रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था ये हिस्ट्री से, मॉडर्न हिस्ट्री से। तो चलते हैं अब अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन है कि पक्षियों के अध्ययन के विज्ञान को क्या कहते हैं? जो फ्रेंड्स पक्षियों का अध्ययन किया जाता है उस विज्ञान को क्या कहा जाता है? पक्षियों के अध्ययन को क्या कहा जाता है, यही बताना है आपको। ऑप्शन आपको दिया है फाइकोलॉजी, ऑर्निथोलॉजी, माइकोलॉजी, ऑन्कोलॉजी। तो इसका आंसर बता दें ऑप्शन बी हो जाएगा फ्रेंड्स, ऑर्निथोलॉजी। पक्षियों के अध्ययन को ऑर्निथोलॉजी कहा जाता है। पक्षी उड़ता है, उड़ता, उड़, ऑर्निथो, ऑर्निथो, उड़ो, तो ये ऑर्निथोलॉजी, पक्षियों का अध्ययन ऑर्निथोलॉजी। आप बता दिए पक्षियों का अध्ययन और ऑर्निथोलॉजी कहलाता है। ऑप्शन, चार ऑप्शन को बता दे रहे हैं। उसके बाद फाइकोलॉजी ऑप्शन ए में है। फाइकोलॉजी आप लोग पता है शैवाल का अध्ययन फाइकोलॉजी, और माइकोलॉजी कवक का अध्ययन, और ऑन्कोलॉजी कैंसर का अध्ययन। तो ये चारों ऑप्शन को आप याद रखिएगा। अब बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था ये। तो चलते हैं फ्रेंड्स अगले क्वेश्चन की ओर। ये बायो से क्वेश्चन था। क्वेश्चन है कि भारत पर प्रथम बार आक्रमण करने वाला विदेशी कौन था? बताना आपको, भारत में सबसे पहले आक्रमण करने वाला प्रथम विदेशी कौन था? ऑप्शन में आपको दिया है नादिर शाह, मोहम्मद गजनबी, सिकंदर महान, मोहम्मद गौरी। तो इसका आंसर बता दें ऑप्शन सी हो जाएगा फ्रेंड्स, सिकंदर महान थे जिन्होंने भारत पर पहली बार आक्रमण किए थे। कब? 326 ईस्वी पूर्व में। कब? 326 ईस्वी पूर्व में सिकंदर भारत पर आक्रमण किए थे। और क्वेश्चन पूछता है जब वो आक्रमण किए थे उस समय मगध में किसका शासन था? तो मगध में नंद वंश का शासन था। किसका? नंद वंश का। और नंद वंश का जो अंतिम शासक था धनानंद। धनानंद को हराकर हराकर चंद्रगुप्त मौर्य ने मौर्य वंश के स्थापना किए थे। किसकी मदद से? चाणक्य के मदद से। तो आप इसे सब जानते ही होंगे, अगर नहीं जानते तो सुन लीजिए अच्छा से कि जब सिकंदर महान भारत पर आक्रमण किए थे उस समय मगध में किस किस वंश का शासन था? तो नंद वंश का शासन था। शासक कौन था? धनानंद। और जिसको हराकर मतलब चंद्रगुप्त मौर्य ने मौर्य वंश का स्थापना किया था, किसकी मदद से? तो कौटिल्य बोलिए या विष्णुगुप्त बोलिए या चाणक्य बोलिए, वो उसी का नाम है। तो आप इससे रिलेटेड याद कीजिएगा, कब आक्रमण किए थे भारत पर ये? 326 ईस्वी पूर्व, और उसका मृत्यु हो गया था 323 ईस्वी पूर्व में। आप इसे याद रखिएगा। बेबीलोन में कहाँ मृत्यु हुआ था? बेबीलोन में इसका मृत्यु हो गया था। और इससे क्वेश्चन पूछता है कि सिकंदर महान का सेना भारत में कौन सी नदी को टपने से पार करने से इनकार कर दिया था? तो व्यास नदी को। उस समय ब्यास भयंकर, मतलब उतना बड़ा ब्यास नदी है और पानी भयंकर था, बाढ़ आया हुआ था, इसलिए उतना भयंकर मतलब दृश्य देखते हुए उसका सेना ब्यास नदी को पार करने से इनकार कर दिया था। इतना इसे भी याद रखिएगा, बहुत बार पूछा भी है कि सिकंदर महान के सेना ने कौन सी नदी को पार करने से इनकार कर दिया था? तो व्यास नदी को पार करने से इनकार कर दिया था। तो इतने सारे क्वेश्चन को याद रखिएगा। और ये भी याद रखिएगा कि भारत पर आक्रमण करने वाला प्रथम विदेशी था सिकंदर महान, लेकिन पूछेगा प्रथम मुस्लिम आक्रमण आक्रमणकारी कौन था? तो कौन हो जाएगा? मोहम्मद बिन कासिम। 712 ईस्वी में आक्रमण किए थे सिंध में, याद रखिएगा ना, सिंध पर आक्रमण किए थे। उस समय सिंध का राजा कौन थे? दाहिर सेन। तो ये सारा हिस्ट्री का मतलब ऐसा सब्जेक्ट है फ्रेंड्स, क्या बताएं हम आपको। हिस्ट्री मेरा बहुत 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 अच्छा सब्जेक्ट है। हिस्ट्री को समझने की सिर्फ देरी, बहुत विद्यार्थी होता है ईस्वी सब है, कौन याद नहीं रहता वो हिस्ट्री को, लेकिन हिस्ट्री को अगर कहानी बना के आप मतलब चैन की तरह याद रखिएगा माइंड में, तो इतना अच्छा सब्जेक्ट है ना, क्या बताए आपको। चलिए बस इतना इसमें पूछा था कि कौन था विदेशी, तो सिकंदर महान वह पहला विदेशी आक्रमणकारी था जो भारत पर आक्रमण किए थे। तो इतने सारे क्वेश्चन को आप याद रखिएगा। तो चलते हैं अब अगले क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स कि निम्नलिखित में से कौन सा नेता स्वतंत्रता पूर्व देशबंधु के नाम से जाना जाता है? तो बताना आपको कि कौन सा नेता है जो देशबंधु के नाम से जाना जाता है, आपको बताना है। ऑप्शन में आपको दिया है S C Bose, S N Banerjee, उसके बाद राजा राम मोहन राय, इनमें से कोई नहीं। तो ये चार ऑप्शन है, आपको बताना है कि कौन जो है देशबंधु के नाम से जाना जाता है। तो इसका आंसर बता दें ऑप्शन डी हो जाएगा फ्रेंड्स, इनमें से कोई नहीं, वो व्यक्ति इनमें से कोई नहीं है जो देशबंधु के नाम से जाना जाता है। तो बता दें देशबंधु के नाम से कौन जाना जाता है, तो हो जाएंगे चितरंजन दास, यानी सी आर दास। चितरंजन दास देशबंधु के नाम से जाने जाते हैं। और क्वेश्चन पूछेगा फ्रेंड्स कि दीन बंधु के नाम से कौन जाना जाता है? देशबंधु तो बता दिए चितरंजन दास, और दीन बंधु के नाम से जाना जाता है सी एफ एंड्रूज। आप ये दोनों बातों को याद रखिएगा कि देशबंधु किसे कहा जाता है? चितरंजन दास। दीन बंधु किसे कहा जाता है? सी एफ एंड्रूज को। तो फ्रेंड्स इतने क्वेश्चन को आप याद रखिएगा। इससे रिलेटेड हम कुछ एक्स्ट्रा मतलब फैक्ट बता रहे हैं इसी से रिलेटेड, किससे? चितरंजन दास से रिलेटेड। पीछे कहानी जो जो है उनको बता दे हैं, उसके पीछे बहुत इंपॉर्टेंट मतलब कहानी, सिर्फ अच्छा से उसको सुनिएगा आप। देखिए क्वेश्चन पूछेगा कि सुभाष चंद्र बोस का राजनीतिक गुरु कौन था?
तो वो चितरंजन दास ही थे सुभाष चंद्र बोस के राजनीतिक गुरु। वो इसलिए कि जब देखिए 1920 में असहयोग आंदोलन शुरू किए थे महात्मा गांधी जी के द्वारा, और क्वेश्चन ये भी पूछता है कि सुभाष चंद्र बोस ने सबसे पहले कौन से आंदोलन में भाग लिए थे, तो असहयोग आंदोलन में ही सुभाष चंद्र बोस सबसे पहले भाग लिए थे। और वो आंदोलन किसके द्वारा चलाए गए थे, किसके नेतृत्व में, तो महात्मा गांधी जी के नेतृत्व में चलाए गए थे 1920 में। इतना तो आप जान लिए। और जब ये आंदोलन चल रहा था चल रहा था उस समय शुरू शुरू में, क्योंकि महात्मा गांधी तो अहिंसा के पुजारी थे, तो अहिंसावादी थे महात्मा गांधी, और जो ये थे कौन, सुभाष चंद्र बोस, इसको बहुत प्रभावित हो चुके थे, बहुत प्रभावित थे किससे, महात्मा गांधी से। कौन, सुभाष चंद्र बोस। उसको देखकर उसका जो मतलब अहिंसावादी वाला जो है उस सभी को, उसका नेचर हर चीज़ को देखकर बहुत प्रभावित हुए थे सुभाष चंद्र बोस महात्मा गांधी जी को। चलिए यहाँ तक तो आप समझ गए। उसके बाद जो ये आंदोलन चल रहा था चल रहा था चल रहा था, कुछ समय बाद जब 5 फरवरी 1922 में आप लोगों ने नाम सुना ही होगा, चौरी चौरा जो कांड हो गया था उत्तर प्रदेश के गोरखपुर जिले में, तो इसमें 22 पुलिसकर्मियों को हत्या करके मार दिए गए थे। उसके बाद महात्मा गांधी ये घटना को देखकर मतलब 12 फरवरी 1922 को ये आंदोलन को बंद कर दिए थे, जिसमें बहुत सारे नेता को ठेस पहुंचा था। उसमें से बहुत सारे नेता को अच्छा भी नहीं लगा था। जिस तरह ये क्या कहते हैं सुभाष चंद्र बोस जो थे, उसको उसको मानना था कि ये इतना बड़ा आंदोलन पूरा भारत में फैल चुका था, इसको महात्मा गांधी जी को एकाएक बंद नहीं करना चाहिए था। उसको मतलब उससे नफरत हो गया महात्मा गांधी जी से। तो बाद में वह उससे उतना मतलब मायने नहीं रखा। और उसके बाद वो चितरंजन दास सब एक तरफ थे और चितरंजन दास के अंदर ही वो काम करते थे। धीरे धीरे बाद में वो चितरंजन दास ही किसका, सुभाष चंद्र बोस का राजनीतिक गुरु बन गया और उन्हें ही अपना गुरु मान लिया चितरंजन दास को। कौन, सुभाष चंद्र बोस। और वो सब अलग होकर पता नहीं स्वराज पार्टी का स्थापना हुआ था 1 जनवरी 1923 को स्वराज पार्टी का स्थापना कर लिया था, कांग्रेस खिलाफत स्वराज पार्टी। तो इतने सारे क्वेश्चन को आप याद रखिएगा। और सुभाष चंद्र बोस का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बुक है, पुस्तक है इंडियन स्ट्रगल, आप इसे भी याद रखिएगा। तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा, दिल्ली चलो, ये सभी नारा कौन, सुभाष चंद्र बोस जी के द्वारा ही दिए गए थे। तो इतने सारे क्वेश्चन को आप याद रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था ये। तो चलते हैं अब अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन गांधीवादी विचारधारा के अग्रणी प्रतिपादक थे? तो बताना आपको फ्रेंड्स कौन से व्यक्ति गांधीवादी विचारधारा के प्रतिपादक थे। ऑप्शन में आपको दिया है जवाहरलाल नेहरू, नेहरू पंडित नेहरू, एम एन रॉय, मानवेंद्र नाथ रॉय इसका पूरा पूरा नाम है, विनोबा भावे, जयप्रकाश नारायण। ये चार व्यक्ति हैं। और कौन व्यक्ति हैं जो गांधीवादी विचारधारा के अग्रणी प्रतिपादक थे? तो इसका आंसर बता दें ऑप्शन सी हो जाएगा फ्रेंड्स, विनोबा भावे। ये महात्मा गांधी जो थे उनके गांधीवादी विचारधारा से बहुत ही प्रभावित थे, उसके प्रतिपादक थे, अग्रणी प्रतिपादक कौन, विनोबा भावे। आप इसे याद रखिएगा। इससे रिलेटेड हम कुछ एक्स्ट्रा फैक्ट बता रहे हैं, आप उसे भी याद रखिएगा। तो हम बता दिए आपको पहले, हम हर एक क्वेश्चन का एक्स्ट्रा फैक्ट बताएंगे ताकि एक क्वेश्चन के बदले आप लोग चार क्वेश्चन पांच क्वेश्चन सीखिए तो दस क्वेश्चन कराए, दस बचे पचास क्वेश्चन, ऐसे ही मतलब हम लोग कर दे रहे हैं हर एक सेट में, अब लोग पता ही होगा। तो सबसे पहला क्वेश्चन बनेगा कि जो भूदान आंदोलन है उनको शुरू कौन किया था? तो आपका आंसर होगा विनोबा भावे। भूदान आंदोलन को शुरू किया था विनोबा भावे। कब किए थे? उन्नीस सौ इक्यावन में। कब? उन्नीस सौ इक्यावन में। और कहाँ से किए थे? तो तेलंगाना के पोचमपल्ली गांव है वहीं से शुरू किए थे। तेलंगाना के पोचमपल्ली गांव से यह आंदोलन शुरू हुआ था। कौन? भूदान आंदोलन कब हुआ था? उन्नीस सौ इक्यावन में। कौन शुरू किए थे? विनोबा भावे। ये सारे क्वेश्चन को आप याद रखिएगा। अब बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था इससे। और एक क्वेश्चन इससे रिलेटेड पूछेगा कि जो व्यक्तिगत सत्याग्रह हुए थे, व्यक्तिगत सत्याग्रह उन्नीस सौ चालीस में, उसमें प्रथम उसका सत्याग्रही कौन थे व्यक्तिगत सत्याग्रह का? तो विनोबा भावे ही थे उसका प्रथम सत्याग्रही व्यक्तिगत आंदोलन का। कब शुरू हुए थे? उन्नीस सौ चालीस में। तो इसे भी आप याद रखिएगा इससे रिलेटेड। तो चलते हैं अब अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन है कि आगरा जो है, आगरा शहर नगर को सर्वप्रथम तत्कालीन भारत की राजधानी किस मुस्लिम शासक ने बनाया था? कि बताना आपको कौन सा मुस्लिम शासक ने अपनी राजधानी आगरा शहर को बनाया था। ऑप्शन में आपको दिया है अकबर, हुमायूं, सिकंदर लोदी, शाहजहां। तो फ्रेंड्स ये तीन तो आपको हो गया मुगल शासक, ये तो होगा नहीं, ये इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी यानी कि सिकंदर लोदी। तो सिकंदर लोदी लोदी वंश का शासक था। आप लोग पता ही होगा कि दिल्ली, दिल्ली में पांच राजवंशों ने शासन किए थे। गुलाब खिला तुम सुगंध लो, ये सब बताएं कई बार। गुलाम वंश, खिलजी वंश, तुगलक वंश, सैयद वंश, लोदी वंश, ये पांच वंश दिल्ली में शासन किए थे। और लोदी वंश के ही शासक थे सिकंदर लोदी, जिन्होंने अपना राजधानी आगरा शहर को बनाया था। यानी क्वेश्चन इस तरह से भी पूछता है कि आगरा शहर का स्थापना किसने किया था? तो सिकंदर लोदी ने ही आगरा शहर का स्थापना किया था। और आगरा में क्या पता है? ताजमहल। ताजमहल किसने बनाया था? शाहजहां ने। और स्थापत्य कला का जो चरमोत्कर्ष पर चले गया था, विकास सर्वाधिक हुआ था, तो वह किसके शासनकाल में? तो शाहजहां के शासनकाल में ही हुआ था। तो इतने सारे क्वेश्चन को आप याद रखिएगा। इससे रिलेटेड क्वेश्चन ये था कि आगरा शहर को किसने बनाया था अपनी राजधानी? तो सिकंदर लोदी ने बनाया था। किसने? सिकंदर लोदी ने। तो चलते हैं अब अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन है कि मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है, यह कथन किसका है? The man is a social animal, मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है, किसने कहा था? ऑप्शन आपको दिया लास्की, प्लेटो, अरस्तु, रूसो। तो इसका आंसर बता दे ऑप्शन सी हो जाएगा अरस्तु। तो अरस्तु ने कहा था कि मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है, the man is a social animal, मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है, किसने कहा था? तो अरस्तु ने कहा था। और क्वेश्चन बहुत बार पूछता है कि अरस्तु का गुरु कौन है? <laughs> अरस्तु का गुरु कौन है, प्लूटो का गुरु कौन है, सिकंदर का गुरु कौन है? इसका हम एक ट्रिक बता रहे हैं, आप लोग से याद रखिएगा। इसका ट्रिक है स्पास, S P A S, S से सुकरात, पी से प्लूटो, ए से अरस्तु, एस से सिकंदर, ये चार नाम है, इससे रिलेटेड याद रखिएगा। और सबका जो एक सीरियल से आ, नीचे से लिए एस में होता है सुकरात, उसके बाद आता है पी, पी से प्लूटो, तो प्लूटो गुरु सुकरात और सुकरात का शिष्य प्लूटो। फिर नीचे आएगा तो अरस्तु, अरस्तु गुरु प्लूटो, प्लूटो का शिष्य मतलब शिष्य अरस्तु। फिर नीचे आइएगा सिकंदर का गुरु अरस्तु, अरस्तु का शिष्य सिकंदर। ये चारों को आप याद रखिएगा। गुरु शिष्य से भी बहुत बार पूछता है कि पूछ जाता है एग्जाम में कि सिकंदर का गुरु कौन था, अरस्तु का गुरु कौन था, सुकरात का शिष्य कौन था, या जाके प्लेटो का गुरु कौन था। तो इस, इस ट्रिक्स को आप चारों को याद रखिएगा। अब बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था ये। तो चलते हैं अब अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन है कि लिग्नाइट एक प्रकार है, बताना आपको लिग्नाइट किसका एक प्रकार है। ऑप्शन आपको दिया संगमरमर का, बालू का, कोयला का, मैग्नीज का। तो इसका आंसर बता दे ऑप्शन सी हो जाएगा फ्रेंड्स, कोयला का। तो कोयला का प्रकार है लिग्नाइट, लिग्नाइट कोयला का प्रकार है। कोयला का चार प्रकार है, चार टाइप है, एंथ्रासाइट, बिटुमिनस, लिग्नाइट, पीट। और लिग्नाइट को भूरा कोयला के भी नाम से जाना जाता है, इसे याद रखिएगा। और जो चार टाइप है एंथ्रासाइट, बिटुमिनस, लिग्नाइट, पीट, ये चार टाइप में सबसे जो, जो मतलब सर्वोच्चतम, उच्चतम, सर्वोच्चतम कोटि का कोयला कौन सा है, तो एंथ्रासाइट, जो बहुत कम मात्रा में धुआं देता है, बहुत कम, वो धुआं कम देता है, हीट ज़्यादा देता है। सर्वोत्तम उच्च कोटि का कोयला एंथ्रासाइट है। और सबसे घटिया कोयले का सिर्फ हीट तो पता नहीं, धुआं धुआं इतना देगा ना क्या बताइएगा। तो सबसे घटिया क्वालिटी का कोयला है वो पीट, और सबसे उच्चतम कोटि कोयला है कौन, कौन, anthracite, anthracite, bituminous, lignite, peat. और क्वेश्चन पूछता है कि भारत में सबसे अधिक किस टाइप का कोयले का मतलब उत्पादन होता है, भारत में सबसे अधिक किस टाइप के कोयले का उत्पादन होता है, किस प्रकार के कोयले का उत्पादन सर्वाधिक होता है भारत में, तो बिटुमिनस, बिटुमिनस कोयला का सर्वाधिक उत्पादन भारत में होता है। किसका, बिटुमिनस का। और लिग्नाइट कोयला है उसको हम लोग भूरा कोयला के नाम से भी जाना जाता है, तो आप इसे याद रखिएगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था ये। तो चलते हैं अब अगले क्वेश्चन की ओर। तो फ्रेंड्स हम अभी तक में नौ क्वेश्चन बता दिए हैं और ये आज का टॉप टेन क्वेश्चन का लास्ट क्वेश्चन है कि भारत का प्रथम विमान वाहक जल सेना जहाज कौन था। ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा एग्जाम में और बहुत इंपॉर्टेंट भी क्वेश्चन। ये ऐसा विमान वाहक जहाज था फ्रेंड्स जिसमें जो पाकिस्तान है इतना डरता था, इसे क्या बताए। चलिए इससे पीछे कहानी है उसको भी बता देंगे। अभी क्वेश्चन फिलहाल क्या कर रहा है कि भारत का प्रथम पहला सबसे पहला विमान वाहक जल सेना जो था जहाज था विमान वाहक, उसका नाम बताना आपको। ऑप्शन में आपको दिया I N S Virat, I N S Vikram, I N S Vikrant, I N S Varun. तो ये चार ऑप्शन दिया आपको बताना है कि कौन सा जहाज प्रथम विमान वाहक जहाज था जल सेना में। तो इसका आंसर बता दें ऑप्शन सी हो जाएगा I N S Vikrant, I N S Vikrant ये भारत का प्रथम विमान वाहक जहाज था। इससे फ्रेंड्स ना बहुत ही डरता था पाकिस्तान, बहुत ही खौफ खौफ बहुत खाता था। <laughs> इतना खतरनाक जहाज था, ये डरा डरा जो मतलब उन्नीस सौ पैंसठ में जो भारत पाकिस्तान युद्ध हुआ था उसमें इसका भी बहुत बड़ा योगदान था उस युद्ध में। किसका, I N S Vikrant का।
इतना ना डरता था क्या पता, वो लोग बहुत कोशिश करते इसको किसी तरह से नुकसान पहुंचा जाए, इसको खत्म किया जाए, लेकिन ऐसा वो कर नहीं सका। <laughs> आईएनएस विक्रांत बहुत खतरनाक जहाज़ था और भारत का पहला विमान वाहक भी जहाज़ था, आप इसे याद रखिएगा। तो फ्रेंड्स आज का 10 क्वेश्चन हम आपको बता दिए विद एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ। I hope सारे क्वेश्चन समझ भी लेंगे, याद भी हो गया होगा। हम पॉइंट बाय पॉइंट बता दिए और सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को बताए, ये नहीं कि आए आए 10 क्वेश्चन था बता के 5 मिनट में खत्म, ये नहीं, सा-, सभी क्वेश्चन को हर एक पॉइंट को हम बहुत ही डिटेल से आपको बताए, आपको अच्छा लगा होगा। I hope अगर वीडियो आपको अच्छा लगा तो एक लाइक कर दीजिए और मेरे चैनल Crazy Gs Adda को सब्सक्राइब कर दीजिए और दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए तथा मेरे यूट्यूब चैनल जो बता ही दिए Crazy Gs Adda को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को भी हिट कर दीजिए ताकि हर एक लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन जो हम जाएगा सबसे पहले जाएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा तब ना जाएगा। तो फ्रेंड्स thanks for watching video, धन्यवाद, मिलते हैं आप नेक्स्ट वीडियो में।